Question number 3 क्या कहता है? differentiate the function sin ax plus b with respect to x देखो, sin x का अगर हम differential करते हैं तो पहले sin का differential करते हैं जो कि हमारा cos x आ जाता है और फिर इस x का differential करते हैं जो हो आ जाता है dx upon dx और ये चुकि 1 हो जाता है तो answer हमारा cos x आ जाता है सेम ची यहाँ पर करेंगे पहले हम sin का differential करेंगे तो ये cos x आ जाएगा और फिर इसका differential करेंगे तो देखो हम माल लेते हैं y is equal to sin ax plus b अब dy upon dx यहाँ पर लिख भी लेंगे differentiate with respect to x तो sin का differential जो हो जाएगा cos और इसको हम आज आ एक्स कंसिडर करेंगे तो ax plus b अब इसका differential करेंगे यानि d upon dx ax plus b cos ax plus b अब यहाँ पर differential करेंगे अंदर पूरे को तो यहाँ पर यह जो constant है यह पहले आ जाएगा और x का differential क्या हो जाएगा 1 लेकिन चुकिए यहाँ पर सिरिफ constant है तो इसका differential हो जाएगा 0 तो यह a को one से multiply करेंगे यही आएगा और a को हम पहले लिक लेंगे तो यह हो जाएगा a cos ax plus b और यही हमारा answer हो जाएगा जाएगा